अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अनवारुल्लाह और आप देख रहे हैं sdr tube. Friends, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप नए वीज़ा पर सऊदी अरबिया में काम करने के लिए आए हैं, चाहे आप इंडिया से आए हो, पाकिस्तान से आए हो, बांग्लादेश से आए हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। अगर आपका tawakkalna भी non immune दिखा रहा है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस भाई का non immune दिखा रहा था, उसको मैंने कैसे immune किया है। अगर आपका भी यही सेम problem है तो ये वीडियो पूरा लास्ट तक देख लें, इंशाल्लाह अब आपको दूसरी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपका tawakkalna भी ग्रीन हो जाएगा, immune हो जाएगा। इस भाई की क्या problem थी कि इन्होंने अपने देश में दो वैक्सीन ली थी और वहीं से ई सर्विस पे अपलोड भी किया था, लेकिन यहाँ आने के बाद में सऊदी अरबिया इनका tawakkalna non immune दिखा रहा था। अगर आपकी भी सेम problem यही है, चाहे आप अपने देश से ई सर्विस पर दोनों वैक्सीन अपलोड किए हों या नहीं किए हों, अगर यहाँ आने पर अगर इस तरीके से, जिस तरीके से आप स्क्रीन पर देख सकते हैं non immune दिखा रहा है, तो इसको कैसे immune करना है ये वीडियो आप पूरा देख लेते हैं तो आपकी ये problem सॉल्व हो जाएगी। क्योंकि इसी के रिगार्डिंग मैंने tawakkalna से और वज़ारत सेहत से बात किया है, उन्होंने इसका हल बताया है। तो मैं इनका, इस भाई का पूरा प्रोसेस के साथ स्टेप बाय स्टेप जिस तरीके से किया हूँ उसकी मैंने लाइव रिकॉर्डिंग कर ली है। तो आप वो वैसे ही सेम वैसा प्रोसेस अपनाएंगे तो इंशाल्लाह आपकी भी problem हल हो जाएगी। तो चलिए बिना देरी के हुए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसी तरह की यूज़फुल वीडियो को देखने के लिए सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी तक ये जानकारी पहुंच सके।
गूगल क्रोम को ओपन कर लें और वहां पर आपको टाइप करना है ई सर्विसेज के एस ए या ई सर्विसेज सऊदी अरबिया, ठीक है। ये टाइप करके आपको जस्ट इंटर कर देना है। तो मैं ये टाइप करके इंटर कर लेता हूँ, थोड़ा सा वेट कर लें। तो जो मैं ये जो पहला लिंक आ रहा है e services request for vaccination approval in kingdom, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में नीचे आ जाना है। नीचे जब आ जाएंगे तो यहाँ press click the start service, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ये जो कर्सर आप देख रहे हैं इसी पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में आपको यहाँ ऊपर इंग्लिश आ रहा है, आप इसको पहले इंग्लिश में कन्वर्ट कर लें ताकि आपको समझने में आसानी हो। उसके बाद में स्क्रॉल करके नीचे आ जाएं। जब आप स्क्रॉल करके नीचे आ जाएंगे तो यहाँ टिक पर आपको क्लिक कर देना है। टिक पर क्लिक करने के बाद में आपको जस्ट नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद में आप अप्लीकेंट टाइप, आप सबसे पहले ऊपर देख सकते हैं, if you are visitor made the kingdom you must register on the Absher platform. अगर आप सऊदी अरबिया में आ चुके हैं तब आपको अपना tawakkalna ग्रीन करने के लिए सबसे पहले आपको अपना अबशर बनाना होगा। अबशर बनाने के बाद ही आप ये काम कर सकते हैं, ये ध्यान देने वाली बात है। और एप्लीकेंट टाइप में आपको सऊदी रिसाइडेंट यानी आपका इकामा है ये सेलेक्ट करना है। उसके बाद में यहाँ पर इकामा नंबर डालना है। इकामा नंबर डालने के बाद में दूसरे खाने में आपको इकामा का एक्सपायरी डेट डालना है। इकामा का एक्सपायरी डेट अरबी में होना चाहिए। उसके बाद में कैप्चा कोड डालना होगा। तो मैंने अलग से इकामा नंबर पहले से लिख रखा है तो मैं कॉपी पेस्ट करता हूँ। और जो इकामा का एक्सपायरी डेट है यहाँ से मैं इकामा का एक्सपायरी डेट डाल लेता हूँ।
आपको ये ध्यान देने वाली बात है कि इकामा का एक्सपायरी डेट अरबी में ही डालना है। आप अपने अबशर में या tawakkalna में जा कर के अपने इकामा की एक्सपायरी डेट अरबी में आप देख सकते हैं। एक्सपायरी डेट डालने के बाद फ्रेंड्स ये जो कोड है, ये कोड यहाँ पर आपको फिल करना है। उसके बाद में नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जब आप नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे तो आपकी डिटेल यहाँ पूरी सामने आ जाएगी, ये खुद ब खुद ला करके रख देगा। तो यहाँ पे आप चेक कर लें। उसके बाद में नीचे कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में आपको अपना ईमेल एड्रेस डालना है, तो मैंने अलग से कॉपी कर लिया है। आपका जो ईमेल एड्रेस हो आप भी वो अलग से कॉपी करके रखें ताकि जल्दी जल्दी भरने में आसानी हो। तो मैं यहाँ पर जस्ट पेस्ट कर लेता हूँ। तो ये पेस्ट का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो मुझे टाइप ही करना पड़ेगा, तो मैं टाइप कर लेता हूँ। और ये मैंने यहाँ पर टाइप कर लिया और अगले खाने में कंफर्म ईमेल, वही ईमेल सेम आपको यहाँ कंफर्म करने के लिए यहाँ पर फिर डालना है, क्योंकि अगर आपके पास मोबाइल नंबर है या नहीं है तो ये जो ओटीपी आएगा ना वो आपके ईमेल पे भी आएगा, आपके मोबाइल नंबर पे भी आएगा, तो दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहाँ पे मेरा मोबाइल नंबर है, ये मोबाइल नंबर मैं यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ। उसके बाद मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। जब आप नेक्स्ट कर देंगे तो आपके वो, वो मोबाइल नंबर पे भी ओटीपी आएगा और ईमेल आईडी पे भी ओटीपी आएगा। किसी में से एक देख करके आप यहाँ पे ओटीपी फिल कर दें। तो ये मैंने ईमेल आईडी से अपना ये जो ओटीपी आया हुआ ये ओटीपी डाल दिया। उसके बाद मैं नेक्स्ट कर दें। नेक्स्ट करने के बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे आ जाएँ, ऊपर में कुछ नहीं करना है, वैक्सीनेशन इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आप आ जाएँ और सेलेक्ट आपने कौन सी वैक्सीनेशन अपने देश में लगाई है, इसमें से जो भी है वो आप सेलेक्ट कर लें। अगर आप इंडिया से आ रहे हैं तो आपको अस्ट्राजेनिका यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है, क्योंकि वहाँ की जो कोविशील्ड है वो अस्ट्राजेनिका के नाम से यहाँ सऊदी अरबिया में है। डेट ऑफ डोज, आपने किस तारीख को वहाँ फर्स्ट डोज लगवाया था, किस तारीख को सेकंड डोज लगवाया था, तो आप अपनी वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट को खोल करके एक दफ़ा चेक कर लें। आपको सेम एग्जैक्ट डेट ही डालना है। तो मैं यहाँ पर अपनी वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट जो जिस बंदे की है उसको खोल के देख लेता हूँ कि इन्होंने पहला डोज कब लगवाया है और दूसरा डोज कब लगवाया है। तो यहाँ से मैं तारीख को कंफर्म कर लेता हूँ। आप भी इसी तरीके से खोल करके बढ़िया से तारीख कंफर्म कर लें, तारीख में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। पहला डोज कब लगवाया है आपने, दूसरा डोज कब लगवाया है, एकदम एग्जैक्ट आप कहीं अलग से लिख लें ताकि दिक्कत ना हो, क्योंकि एक दफ़ा जब रिजेक्ट हो जाता है ना तो फिर बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो ये मैंने तारीख को देख लिया, उसके बाद में यहाँ से मैं पहला डोज कब उन्होंने लगवाया था वो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर सेकंड डोज की तारीख फिल कर रहा हूँ। आप भी इसी तरीके से बढ़िया से ध्यान से फिल करें। उसके बाद में ये जब आपका फिल हो जाएगा तो आपको अपने पासपोर्ट, वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट और इकामा जो आपका है, इन तीनों का एक पीडीएफ फाइल बना लेना है अलग-अलग। और आप ध्यान दें कि जो पीडीएफ फाइल आपकी बनेगी वो एक एमबी से कम होनी चाहिए। इकामा की अलग से बना लें, पासपोर्ट की अलग से बना लें और वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट की अलग से बना लें। उसके बाद में वन बाय वन करके जैसे इसमें लिखा हुआ है कि पहले आपको पासपोर्ट अपलोड करना है, फिर वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट, फिर इकामा, वैसे सेम अपलोड कर दें। जैसा कि मैं अभी अपलोड कर रहा हूँ, आप देख लें। अपलोड जब सारा हो जाए उसके बाद में आपको जस्ट सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है।
तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर your vaccination certificate updated submitted successfully, यानी आपका वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। जब इस तरह का मैसेज आ जाए तो आप हैप्पी हो जाएं कि एक से दो दिन के अंदर फिर से इंशाल्लाह आपके ईमेल पर एक मैसेज आ जाएगा कि आपका जो आपने वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट अपलोड की थी वो एक्सेप्ट हो गई है। उस तो चलिए मैं आपको अपने ईमेल आईडी पर लेकर के चलता हूं। आप देख सकते हैं यहां पर आप तारीख देख लें, 16 फरवरी 2022 को ये आया है mail, your vaccination request was submitted successfully. और उसके बाद में आप देख सकते हैं दूसरा मेल आया है 17 फरवरी को कि तलब लिखा है एतमाद सक्सेसफुली। और उसके बाद में आप देख सकते हैं ये कि उसके बाद में इन्होंने अपडेट करके दोबारा इंस्टॉल किया।